हेलो गाइस गुट मॉनिंग तो गाइस हम इस वीडियो से सुरू करेंगे अपना 8 एम एपिसोड की सिलसला ओके रोजाना मैं कल से आपको पता दिया था रोजाना आठ बजे सुभे आठ बजे एक वीडियो आएगा जिसमें मल्टी अपडेट्स होंगे जो कुछ भी मेरे पास अपडेट आएंगे वो सारा का सारा अपडेट्स को ले करके एक वीडियो बनाऊंगा और 8 बजे वो वीडियो आपके पास ला करके छोड़ दूँगा और आज से ये सिलसिला सुरू हो चुका है तो गाइस मैं अभी थोड़ा सा ब्यास्त हूं बीजी मैं ये फिल्मी वेबसाइट वगेरा फिल्मी जगत फिल्मी न्यूस वगेरा मैं नहीं देख पा रहा था जब अभी मैं जागर के देखा अकल जो मैं यही आल्ली मनिंग को मैं जब देखा और कल भी देख रहा था तो गाइस क्या नहीं हुआ है यार क्या क्या तेहल का मच के साथ और सभी का वीडियो कंटेंट आने वाली है किस तरह का माहूल है है ना तो वाइस मैं सोची रहा था अगर मैं ब्यस्त नहीं होता तो भाई यह जो माहूल अभी बनी पड़ी है इसमें हम कितना एंजय दर रहे होते बहुत मजा आ रहा होता लेकिन क्या करें मैं जूड वीडियो में लेकर के आया हूँ जो कि स्रिया रेड़ी जी का इंस्टा स्टोरी पे एक पोस्टर देखने को मिला है और बो फुस्टर को नेटिजन्स दावा कर रहे हैं कि यह सलार से रिलेटेड तो नहीं है क्योंकि वहां पे कोई टैटिल बगरा लिखा नहीं गया है बस उनका पोस्टर है उनका तस्वीर है उनका पिक्चर है जो कि गन ताने हुए जिस तरह कि डेडिकेशन जिस तरह का एक्शन अफ्तार में स्रिया रेड़ी दिख रहे है ना मेरे भाई बहुत जबद्दस्त लग रहा है और उनकी अपकमिंग फिल्मों के हिसाब से सलार एक फिल्म है उनका किरदार एक ऐसा खतरनाक किरदार है जो कि यह जो डेडिकेशन यह जो पावारफुल वाला जो पिक्चर यह जो पावारफुल वाला जो पोस्टर आया है यह एकदम से सलार के साथ मैच खाता है इसे लिए डावा करें कि कहीं यह सलार का तो नहीं है लेकिन क्या पता यार देखो प्रसान नियल एक्चली सारा का सारा चीज को confidential दरीगे से रखे हैं इतना कुछ हो चुका है सलार मूभी पोस्टमंट होकर के पीछे जा चुका है लेकिन अभी तक प्रोमोशन के चलते कोई नया आउटपुट हमें देखने को नहीं मिला है जब हम पोस् स्रिया रेड़ी जी का तस्वीर अचाना के से रिवील करना मुझे नहीं लगता लेकिन स्रिया रेड़ी जी का जिस तरह का डेडी केसन जो एक्षान अफ्तार देखने को मिला है मेरे भाई एकड़म से खतरनाग लगा है और मैं दावे के साथ कह सकता हूँ साइद ये सलार का हो भी सकता है अगर नहीं भी हुआ तो सलार में और भी जड़ा खतरनाक एक्षान अफ्तार में उनको देखने को मिलेगा जो कि बहुत जबर्दस्त लगेगा अगर हम यहां पर बात करें कल की 289880 मूवी की तो भाई देखो हाली मैं कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो भी किया था जो मैंने अपने इंस्टा पर वो फटो को थोड़ी देर के लिए मैंने रखा था लेकिन फिर बात मैं फिर उसे मैं खुदी पर डिलीट कर दिया क्योंकि मेकर्स की वर्निंग आ गया कि कोई भी मतलब इसको शेयर नहीं कर सकता बुल कर गया क्योंकि BFX कंपेनी की कंपेनी वालों की तरफ से डालिंग प्रवास की एक अफ्तार एक एक रूप है उनका जो एक तस्वीर है जो कि वाईराल हो गया था उके उनका लूप जो है वो वाईराल हो गया था एकदम से बाहुवली की माफी भाई साथ क्या लूप था यार सच में डिमाग हिल करा देखूंगा मैं उन लोगो को पर्सनाली भी दिया था अभी मैं खुद भी डिलीट कर दिया हूं कि कि मैं किसी को मैं भी खुद नहीं देखाऊंगा अपन डालिंग प्रवास का बहुत बड़ा फैन है और कल की मुवी के लिए बहुत ज्यादा एकसाइड़ है तो हम ख कल की मुवी वाले अभी एकदम से लिगली एक नोटीस जारी किये हैं जो कि ऐसा कुछ अगर होता है किसी के भी हातों अगर मतलब कल की मुवी की तरफ से कोई भी चीज लीक होता है तो गाइस उसके उपर लिगली एक्शन लिया जाएगा और ये एक करक्ट निउस है भाई इंडियन सिनेमा जिस तरह का रेकर्ड बनेगा जिस तरह का फिल्म आएगा अभी तक नहीं आया है और ना आगे कुछ सालों तक आप आएगा उस तरह का फिल्म ये जो कल की 289880 मुवी बनने वाली है और उस मुवी का कुछ अगर रिलिक वगेरा होता है लोगों को ओन ओफ लिये हैं और ये डिसिजन के खिलाब मैं बिल्कुल नहीं हूँ ये डिसिजन को मैं दिल से सपोर्ट करता हूँ कि भाई इस तरह का एक्शन लेना है उनका हक बनता है क्योंकि ये लोग जिस तरह का मेहनत करें जिस तरह का खर्च लगा रहे है वो फिल्म में इस तरह का करन तो बनता है मेरे भाई, तो मैं इसके खिलाब नहीं हूँ, मैं इसको दिल से support करता हूँ, आप support करते होगी ने मुझे जरू comment करिएगा, अभी हम poster reaction करेंगे, तो guys पहले हम बात करेंगे, लियो movie के बारे में, लियो को ले गर के घमाकेदार poster आया है, जो मुझे से छुट गया अभी मैं देखा, तो guys, poster न, मैं सारा का सारा film का अगर बता दूँ, लियो का, एनिमल का, ये जो टाइगर, नागेस्वर राओ, जो फिल्म आया है, ये जो आ रहा है, रभीतया जी का, गनपत का, ये सारा का सारा film का जितना भी poster आया है न, guys, ये बस poster में style और swag को ये hero ऐसा ही देखने को मिल रहा है, देखो, बहुत news viral हो रहा था कि संजयदत और ये जो थलापती बीजे सर हैं, ये दोनों बाप बेटे के रोल में हैं, बुलगर के, लेकिन ये जो poster आया, इस poster ने ये जो news बगरा चल रहा था, बाप बेटे को ले करके, इसका धज्या उड़ा सर की, थलापती बीजे सर, संजयदत सर की एकदम से गर्दन पखड़ के पुरा मरोड रहे हैं, उनको, है ना, तो कोई बेटा अपनी बाप का तो ऐसा नहीं कर पाएगा, तो वो जो news फैली हुई थी कि दोनों बाप बेटे के किरदार में हैं, बोलकर के, उसको पुरा एकदम से सर्प्राइस पैदा कर दी हैं कि भाई, लियो मूवी की स्टोरी किसी को नहीं पता, कुछ अलग, कुछ धमाकेदार हमें देखने को मिलने वाली है, और वो पोश्टर देख करके बहुत जबर्दस्त लगा, और एकदम से किरिश्र की बनने लगे हैं कि भाई, हम जो सोच रहेते बिल्कुल वैसा नहीं है, कुछ नया है, कुछ अलग है, बहुत धमाकेदार है, और उसमें जो परच्छाई वाला पोश्टर जो है, परच्छाई वाला जो लूक है, धरपती बिये सर का भाई, वो लूक तो बहुत जबर्दस लग रहा है, उनको देख करक उसके अंदर बहुत धमाकेदार चीज़ है, और जो टेगलाइन लिखा हुआ है, वो ही पुश्टर के लिए है, उसके लिए ही है, नीचे वाला एक्शन मोर के लिए नहीं है, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा खतरनाक है, अभी आंग आप बात करें, टाइगर नाविस्वर वाला किरदार है, और उसके साथ साथ कॉमेडी भी करेंगा उसमें, कुछ ऐसा भी नजर आ रहा है उसमें, और वो जो सोने को पकड़ करके ऐसे जो सुंगता हुआ, बाई, देखो ये तो हमें टीजर से ही पता चल गया था, क्योंकि वो लूट रहा है सभी को, है ना, लू तो Oh, ये जो टाइगर सरफ का भी और कृती सनन का भी, क्रिती सनन को देख करके भी लग दाए कि बाई क्या डिकासन है बंदीगी, बहुत जबदस्त लग और apatा ऑर up Irish लग और ऐच्षां को देखनेके लाए मतलब ये स्टाइग का फिल्म होने वाला है, ये एक नहीं होती है फिल्म में मतलब ऐसा कुछ नहीं हो पाता है जैसा लोग सोचते हैं ने तो एक्सन के action के action के action उसकी उचलकुद यह जो जिस त्रहा का action जो dedication देखने को मिलता है एक action hero के तौर पर बहुत तो कुट कुट के भरा है बंदे के अंदर लेकिन बस फिल्म में कंटेंट वगेरा ये सवरा कुछ का ये रह जाता है तो गाईस गनपद मूवी में अगर बोचीज फिलव हो गया न तो गाईस ये एकड़म फार देगा लिटरली फार देगा क्योंकि ये एक्षन में मारी में एकड़म से जबर्दस्त है गर हम यहां भर बात करें मेरे बाई एनिमल मूवी का तो ऐनिमल मूवी का भी दोडों पोस्टर देखने को मिला है जो कि बाप बेटे का इमोशन इस फिल्ममें बहुत ज्यादा तकड़ा होने वाली है क्योंकि अनिल कपूर जी को दिख करके उनकी पोस्टर को दिख करके फील हो रहा है और जिस तरह का जो ओडियो वगेरा भी वाइराल हुआ था उसको दिख करके भी हमें पता चल चुका है कि भाई एनिमल मुवी में बाप बेटे का इमोशनल बहुत ज़्यादा यह होने वाल जो रनबीर कपूर है वो एक साधा सिधा सिंपल इनसान बनेंगे एक लेक्चर है या एक प्रोफिशर ऐसा कुछ है लेकिन बात में हालात कुछ ऐसा होगा अपनी बाप को सहरा देने के चक्कर में वो भी खुद गेंग्स्टार बन जाएंगे कुछ इस तरह का स्टोरी इस वीडियो का बात किया टाइगर नाइसपर राओ का फिल्म की बात किया गन गन पत कर किया और एनिमल मुवी का किया यह चार चार फिल्म का ना गाईस हमें बहुत ही जल आने वाले 10-15 दिन के अंदर हमें वीडियो कंटेंट देखने को मिलेगा वो भी टीजर ट्रेलर एक द टाइगर मुवी का लियो मुवी का गन पत मुवी का ट्रेलर देखने को मिलेगा भाई सहाब यह इससे बड़ी गुड़निव सर क्या हो सकता है जो कि 10-15 दिन के अंदर इतने खतरनाक फिल्मों की वीडियो कंटेंट देखने को मिलेगा वो भी टीजर ट्रेलर वाला कोई तक आएगर मुवी कि वीडमों क्य है तक